नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारी यूटूब चैनल देव जी के ट्रिक्स में तो दोस्तों हम लोग यहां पर हमेशा की तरह हिंदी का फुल्टेस लगाएंगे जहां पर आज प्रस्णों की संख्या आपकी 125 ली गई है ठीक है ना तो हम लोग यहां पर रिव आद्यम से सभी वीडियो आप देख सकते हैं हमारी आवाज आ रही है सभी को आवाज आ रही है की लिए रहे चलो है चली तो इस्टार्ट करते हैं यहां पर आपका दिया गया है जो कि प्रंट संख्या एक से तीन तक यहां पर मोहौरे और आपके लोकुक्ति का अर्थ आपका A हो जाएगा अलग अलग परिष्ठितियों का अनुभा हो ना ऒर आपका डोगर आपके बहु आपके अपन से कर्म के अनुसार फ़ल प्राप्त होता है ठीक है उपसं आपका A सऺ बहु आपका दूर के ढोल सुहावने होते हैं दूर के ढोल सुहावने होते हैं आपका एक chapter भी था है ना तो यहाँ पर तिरिक option right आपका क्या हो जाएगा option आपका B हो जाएगा दूर से साधारन वर्स्त भी अच्छी लगती है ठीके B नमबर आपके यहाँ पर सही हो जाएगा चले नेस question आपका दिया गया है कि प्रस संख्या 4 से 6 तक इन में से 4 वाक्या आपके दिये गए हैं और 4 वाक्यों में एक सुद्ध है और 3 सुद्ध है सुद्ध वाक्ये चैन करना है कहरा आपसे यहाँ पर 4 नमबर में कि मेरा ध्यान अपने मित्र की ओर था मेरा ध्यान मेरे मित्र की ओर थे यहाँ पर देखे ए नमबर आपका यहाँ पर देखो सही दिख रहा है कि मेरा ध्यान अपने मित्र की ओर था अधर यहाँ पर देखेंगे तो कहीं न कहीं आपको तुरूटी देखने को जरूर मिलेगी जैसे कि B नमबर तो गलत ही है C नमबर आपका मुझे का ध्यान ऐसा होगा नहीं मेरे ध्यान अपने मित्री की ओर था ऐसा भी नहीं होगा फरस नमबर आपका सही हो जाएगा Next question आपका दिया है 5 नमबर कहरा आपसे कि संभावता उनका आना निश्चित है अच्छा भी देखते हैं निश्चित है उनका आना ऐसा तो होगा नहीं संभावता निश्चित है उनका आना देखे यहाँ पर आपका जो निश्चित है तो संभावता क्यों लगाना चाहिए नहीं लगाना चाहिए न यहाँ पर D number कि उनका आना निश्चीत है ठीक है तो इस प्रकार से D हो जाएगा जब संभावता है तो संभावता में निश्चीत नहीं लगा सकता है ठीक है इस प्रकार से D हो जाएगा नेस्ट कर आपसे 6 नमबर, कर आपसे यूकों में निराशा च्छाई हुई है, 6 नमबर आपसे पूचा है, यूकों में निराशा च्छाई हुई है, तो सही तो लग राया देख लेते हैं, दूसरा, निराशा वाद यूकों में च्छाई हुई है, ऐसा नहीं, तो यहाँ पर यहाँ पर 7 नमबर आपका उज्वल और उज्वल तो आपको पता ही है किस प्रकार से सही लिखते हैं तो किस प्रकार से होगा उज्वल आपका जो दिया है C नमबर यह बिल्कुल आपका सही लिखा है ठीके C नमबर, नेस्ट कोचन आपका 8 नमबर है विद्यार्थी, और विद्यार्थी किस प्रकार से सही लिखते हैं भई, 8 का जवाब देना आपको, विद्यार्थी, very good, option right आपका यहां पर हो जाएगा, B नमबर, विद्यार्थी इस प्रकार से आपका सही लिखा जाएगा, ठीके, नेस्केर आपसे वहिसकार, नैन करना जवाब दीजिए, वहिसकार में सही सब्द क्या हो जाएगा, वहिसकार, देख्ये, सही नमबर, आपका C, वहिसकार, देखु यहां पर बड़ा बाला लगा है ना, फर्ष्ट वाले में, बलकि C नमबर आपके यहां पर सही हो जाएगा ठीक है चले प्रस रंख्या आपके 10 से 12 है यहां पर आपको कह सकते हैं कि इसके लिए 4 विकल्प दिये गए हैं और उचित विकल्प आपको देना है यहां पर दिया है कि जो सम्विधान के प्रत्कूल हो जो सम्विधान के प्रत्कूल हो उसे क्या कहते हैं तो जो सम प्रतिकूल पूछा है, ठीक है, चलिए ensuring question जो कठिनाई से भेदा या तोड़ा जा सके जो कठिनाई से भेदा या तोड़ा जा सके उसको क्या कहते हैं, तो भर इसे क्या कहते हैं सही जवाब हो जाएगा, आपका दुरुभेद option right आपका A हो जाएगा, ठीक है A number आपका सही हो जाएगा अगला है आदि से अंत तक यहां पर क्या हो जाएगा तो जो आदि से अंत तक होता है उसकी लिए एक सब्द जो प्रियोख करते हैं उसे हम लोग बोलते हैं आप्शन राइट यहां पर आपका हो जाएगा अध्धंत ठीक है ए नमबर आपका हो जाएगा अधधन्द यह आपका सही हो जाएगा ठीक है और नेस्स कोशन आपका दिया गया है कि प्रस संख्या 13 से 16 में दिये गए वाकियों में आपको यहाँ पर बताना है रिक्तिस्थान चरिए यहाँ पर आपका दिया है तो यहाँ पर आपका सही हो जाएगा प्रेम और अहिंसा का मार्क बताया है ठीक है इस प्रकास से C आपका सही हो जाएगा ठीक है चली अगला है कि आसा का आसा का यहाँ पर क्या हो जाएगा आसा का दीपक अगर यहाँ पर भर दिया जाए ए नमबर ठीक है यहाँ पर अगर वास्त्विक मानों को पूंड प्रदान करता है तो भई क्या प्रदान करता है तो यहां पर कह सकते हैं सिच्छा का वास्त्विक उद्देश यहां पर सी आपका भर दिया जाएगा तो सही आपका हो जाएगा कि सिच्छा का वास्त्विक उद्देश मानों को पूंड प्रदा प्ध़ास है कि तो सोला को option राइतब का बी हो जाएगा मेरी पत्नी बीमार थीक एक 메ह स्थी नहीं बोला करता है ठीक है मेरी और इस्ती से 19 यहांपर आपके कह सकते हैं कि a b c वाले द्रोटि मेरी स्तिरी कोई नहीं बूला करता है पत्नी बोलता है ठीक है मेरी और नेस कोईशन आपकर दिया है set 13 से 19 यहाँ पर आपके कहिए सकते हैं की A B C वाले तुरूटी वाले हैं यहां पर देखना है कि कौन सा तुरूटी है यहां पर अगर तुरूटी नहीं तो डी लगाने आपको यहां पर देखते हैं कि आप से मैं फल ले लेने गई थी मैं फल लेने गई थी बाजार में भारी भरकम देखो यहां पर आपको लिखा है भारी भरकम भीड था तो भारी आपका गलत हो जाएगा भी number नेश कहरा आपसे 18 number कहरा आपसे यहाँ पर कि साहित और समाज में घोर संबंद है तो भाई घोर संबंद है यह आपका पढ़ा है अपने नहीं पढ़ा होगा तो साहित और समाज में अन्योस तरह है मतलब कहाई सकते हैं कि गोर की जगा आपका यहां पर अन्योस रे कर सकते हैं बहुत आपसी संबन्द है ठीके तो यहां पर ए नंबर आपका ही यहां पर सित रूटी आपको दिखाई दे गया है ठीके नेस कोचन आपका दिया है 19 नंबर 19 में आपसे क्या कह रहा है भाई कि मेरी सहली लगातार रोय जा रही थी उसकी आशू रूप नहीं रहे थे मेरी रुमाल भी आशू से भीग गया तो यहां पर कह सकते हैं मेरी मेरी रुमाल भी आशु से भीग गया मेरी रुमाल ही आशु से भीग गई दिको रुमाल और भीग गई अगर 19 option आपका D देखा जाए तो यहाँ पर कह सकते हैं कि भीग कह सकते हैं मेरा रुमाल आशु से भीग गई ऐसे कह सकते थे या आपका यह हो जाएगा डी नमबर तूरूटी आपकी थोड़ से है नेस कोशन आपका दिया है क्योंकि आशूओं तो होगा नहीं क्योंकि काफी आशूओं अगर है आशूओं से भीग़े बोल सकते हैं मतलब तूरूटी आपकी इसी में है यदि आशूओं को तो लारा पाży ही वोता है नेस्ट कोशन आपका दिया है निर्देश जो की 20 से 22 तक आपको है और विलोम सब्दा आपको बताना है ठीक है पच्छ का जो विलोम होता है क्या होता है बीस का जवाब दीजी पच्छ का विलोम जो हो जाएगा क्या हो जाएगा तो पच्छ का विलोम आपका वीपच्छ हो जाएगा ठीक है आपका बीस हो जाएगा लौकिक का विलोम क्या होता है लौकिक का विलोम तो लौकिक का विलोम होता है अलौकिक होता है ठीक है क्या होता है अलौकिक होता है सी नमबर नेस कोशन आपका दिया है अनुरक्ति का विलोम क्या होता है अनुरक्ति का विलोम तो अनुरक्ति का विलूम आपका विरक्ति होता है सही है बिलकुल जवाब सभी का साथ में आईए तो ज़्यादा अच्छा ही जवाब मिलेगा चलिए अगला है यहाँ पर 23 से 25 तक आपको दिया गया है और के सकते हैं चार विकल पे समनार्थी सब्द आपको बताना है धरती का समनार्थी क्या हो जाएगा धरती का समनार्थी क्या हो जाएगा तीस का जवाब तो धरती का समनार्थी आपका हो जाएगा डी नंबर भूमी ठीके क्या हो जाएगा भूमी हो जाएगा अगला है जंगल और जंगल का समनार्थक हो जाएगा 24 को आप्शन राइट आपका हो जाएगा कानन ठीके क्या हो जाएगा कानन भी क्या होता है इसका पर्याव होता है ठीके C नमबर आपका सही हो जाएगा पवित्र का बताईए आपर ठीके देखती हैं यहाँ पर 26 नमबर में कहरा है भेंड एक चतुर जन्तु है अच्छा भेंड एक मकार चौपाया है भेंड एक मुर्ख जीव है भेंड एक सीधा जानवर है तो भाई यहाँ पर देखा जाए जो सुद्ध आपका है तो भेंड एक सीधा जानवर है यहाँ प यहां च्षोटा सा मेरा मेरा यह च्छोटा लुटा है यहां पर इर नमबर आपका सही हो ठीक है चलिए नो इस question आपका दिया है 18 number के आपसे यहांपर देखते है 18 number में कि इस person का हल करनी क्या हो सकता है तो इस person तो का नहीं होगा क्य announcer होगा तो देखो यह वाला अगर देखा जाए इस person के हल करनी क्या हो सकता है इस person को अगर आहां पर शिद्ध हुजाता, तो यहांपर कह सकते हैं सही कर सकते थे फिर भी कि इस प्रस्न के हल की आवस सकता है, बिल्कुर सही है, बीनमर आपका होजएगा, इस प्रस्न के हल की आवस सकता है, ठीक है, चलो, Next Question आते हैं कहईराप से यहां पर 29 नमबर कि आज सभा में नेता जी को अभिनंदर पत्र प्रदान किया गया तो यहां पर सुद्ध देखते हैं यहां पर आज की सभा में नेता जी को अभिनंदर पत्र समर्पित किया गया सी देखिए आज सभा में नेता जी को अभिनंदर पत्र भेंट किया गया तो भेंट सब्द होता है ठीक है क्या होता है भेंट तो उस्सी नमर आपका सही हो जाएगा नेश्ट कोचन आपका दिया है तीस नमर कहरा आप से यहां पर कि भारत में अनेकों जाती हैं तो अनेकों सब्द कभी निप्रियोग करते हैं और अनेक सब्द आपको सिर्फ सी वालिम दिख रहा होगा यहाँ पर तो सी नमबर आपका सही हो जाएगा ठीक है चलिए अगला दिया है यहाँ पर जो की 31 से 35 थक है कुछ पंक्तियां है उनके रशनकार है और हमने बताया है कि कॉपी पिल लेकी ही बैठा करिए ठीक है चलिए दिया गया है कि मर्यादाओं को थोड़ ने तोड़ा है पांड़ों ने कम कौरों ने ज्यादा यहाँ पर 31 को उप्शन राइट आपका जो हो जाएगा वह आपका हो जाएगा बी नमबर धर्मवीर भारती की यह पंक्ति है ठीक है नेस्ट कोशन आपका दिया है भैवीत सभी को भै देता है यह पंक्ति किसकी है भ बच्चों को काफी कमेंट आयते हैं सर यह तो काफी टप होते हैं चलिए अगला है तब बुला जाता मुझे उस पार जो दूर के संगीत सा हुआ कौन है तो 33 का सभी जवाब आपका हो जाएगा बी नमबर महादेवी वर्मा की यह पंक्ति है ठीक है नेस्ट कोशन दिया है करम गति टारे नहीं टारी करम गति टारे नहीं टारी यह जो आपकी पंक्ति है यह किसकी है तो याद रखी यह पंक्ति आपकी कबीर दासकी है ठीक है सी नमबर हो जाएगा सी नमबर कबीर दासकी हो जाएगी ठीक है आप लोग कमेंट करते चलिए जो आ रहा हो और नहीं तो आप देखते चलिए जो टफ है तो उसमें हम समय ने लेंगे अगला है प्रीत कर काहू सुख ना लें हो यह पंक्ती किसकी है याद रखे यह पंक्ती आपके है सूरदास की ओप्सन रेट अपका भी सूरदास की है ठीके कॉपी पिन लेंगे तभी आपको फैदा मिलेगा वरना बस आप सुनते ही रह जाएंगे चलिए नेस कोशन आते हैं के आपसे बीजक यहाँ पर जो दिया गया है कि रचना के साथ चार रचनाओं के नाम दिये हैं जो बीजक रचना है किसकी है भाई तो आप सबको पता है कि बीजक के जो आपकी रचना है यह आपकी है उप की है ये कपंक्ति किसकी है कैसकते यह रचना किसकी है 37 के जवाद दीजे मरगावती यहाँ पर जवाब हो जाएगा option a कुतबन की है ठीक है कुतबन की है नेस्ट कोशन आपका दिया है पदमावत तो भैज पदमावत किसकी रचना है तो पदमावत है आपके option right यहां पर C हो जाएगा मलिक मुहमद जैसी very good option right C हो जाएगा मलिक मुहमद जैसी की है ठीक है next question दिया है नील देवी तो भैं नील देवी किसकी है तो आपने यहाँ पर नील देवी एक नाटक सुना होगा जो की आपके किसका है भारतेंदु हरिषचंद और चालिस नमबर है भारत सो भागगे और यह जो आपकी रचना है किसकी है भारत सो भागगे यह आपकी बद्री नरायंट चौधरी प्रेमगन option right up का B हो जाएगा बद्री, नरायंट, चौधरी, प्रेमगन की ए रचना है ठीक है और यहाँ पर कह सकते हैं कि इसकी answer की भी है और साथ में कह सकते हैं कि अभी question आपके बाकी है इस प्रकार के question आपको देखने को मिलते हैं दो या तीन question आपको देखने को मिलेंगे तो इनको आप fast revision की तरह पढ़ लीजिए ठीक है चलिए यहाँ पर आपका दिया गया है जो देवताओं की योग हो उसे क्या कहते हैं जो देवताओं की योग होता है उसे हम लोग दिब्वे बोलते हैं जो प्रतवी को धारण करता हो उसे क्या कहते है तो उसे बोलते हैं धरी धर क्या बोलते हैं धरी धर आपका बी हो जाएगा नेस कोचन दिया है फोर नमबर निरामिसी से क्या ततपर है निरामसी अर्था तिसकार्थ क्या होता है फोर का जवाब तो निरामसी होता है जो मांस ना खाने वाला हो ठीक है निरामसी बोलते हैं जो मांस ना खाने वाले को ठीके अगला दिया है जहां आबादी नहों उसे क्या कहेंगे तो भई जहां आबादी नहीं होती है उसे हम बोलते हैं निर्जन क्या बोलते हैं निर्जन आपका ए हो जाएगा अगला दिया है कि अपने बेटे की पतनी के लिए एक सब्द बताएगे अपने बेटे की पतनी के लिए एक सब्द आपको बताना है तो आप सबको बताया उसे बोलते हैं पुत्रवधू बोलते हैं ठीके सी नमबर आपका हो जाएगा पुत्रवधू नेश कराब से जो अपने पैरों से चल रहा हो उसे क्या कहते हैं जो अपने पैरों से चल रहा है उसे क्या कहते हैं 7 को उप्सन राइट आपका B हो जाएगा पैदल बोलते हैं ठीके पैदल बोलते हैं B नमबर आपका हो जाएगा अगला है शरीर के पीछे का घाव क्या कहलाता है शरीर के पीछे का घाव क्या कहलाता है आठ का जवाब दीजे तो जो सरीर के पीछे गाव होता उसे पच्छा घात बोलते हैं ठीके क्या बोलते हैं पच्छा घात बोलते हैं नेस्ट कोशन दिया है कि फलने वाला या फल देने वाला क्या कहलाता है फलने वाला या फल देने वाला तो इसे क्या बोलते हैं, इसे बोलते हैं हम लोग फल दाई, क्या बोलते हैं, फल दाई, option आपका B हो जाएगा, next question, भूतों का user को क्या कहते हैं, भूतों का user, तो भाई भूतों का user होता है, उसे हम बोलते हैं, ठीके, C नमबर हो जाएगा, भूतेश बोलते हैं, ठीके, हम थ में हमारी साथ देते जाए यहां पर दिया है मनोहर से क्या तातपर है मनोहर तो मनोहर से तातपर क्या होता है जो मन को हर लेने वाला होता है ठीक है सी नंबर मन को हर लेने वाले को मनोहर कहते है ठीक है चलिए मन मोहक से क्या तातपर है मन मोहक तो भई मन मोहक जो होता है उसे क बताना है, लोब करने वाला के लिए सब्द, जो लोब करता है, उसे हम लोग क्या बोलते हैं, उसे बोलते हैं, लोलूप बोलते हैं, ठीके, ए नमबर हो जाएगा, लोलूप बोलते हैं, अगला है, जो इस्तरी विद्वान हो, जो इस्तरी विद्वान हो, उसके लिए क्या ब और बुराई को पहचानने का जो गुण होता है उसे हम लोग बोलते हैं विवेक बोलते हैं ठीके सी नमबर आपका विवेक हो जाएगा अगला है जिसमें अपमान का भाव हो वहां सी क्या कहलाती है जिसमें अपमान का भाव हो वहां सी क्या कहलाती है सोला का जबाब क्या हो जाएगा तो सोला को हो जाएगा परिहास बी नमबर आपको हो जाएगा परिहास उसे बोलते हैं ठीके अगला युद्ध का अर्थ क्या होता है युद्ध का अर्थ क्या होता है भई तो यूयूत्स का अर्थ जो होता है उसे बुलते हैं हम लोग 17 को अपसन आपका C हो जाएगा युद्ध की इच्छा रखने वाले को यूजूत्स बुलते हैं ठीक है युद्ध की इच्छा रखने वाला निस कोचन आपका दिया है कि किसी भी पच्छ का समर्थन नहीं करने वाले को हम बोलते हैं क्या तो किसी भी पच्छ का समर्थन जो नहीं करता है उसे हम लोग बोलते हैं आपका कैसे कते हैं निस पच्छ ठीक है निश्पच्छे और निश्पच्चन आपका दिया है कि जिसकी पहले आसा नहीं की गई हो उनिश्पच्च का जवाब तो यहां पर हो जाएगा अप्रत्यासित सी नमबर हो जाएगा अप्रत्यासित अगला है जिसका अनभव किया गया हो जिसका अनुभाव किया गया हो उसको क्या बोलते हैं तूसे हम लोग बोलते हैं जिसका अनुभाव किया गया हो अनुभूत बोलते हैं ठीके B नमबर अनुभूत आपका B हो जाएगा अगला है कमल से युक्त जलासे कमल से युक्त जलासे जो होता है उसे हम लोग क्या बोलते हैं तूसे बोलते हैं हम लोग option right अप कड़ी पदमा कर बोलते हैं ठीक है कमल से युक्त जलासे को पदमा कर बोलते हैं आधी रात का समय आधी रात का समय जो होता है उसे हम लोग बोलते हैं क्या निसीत बोलते हैं याद रखे निसीत बोलते हैं ठीक है आधी रात का समय होता है निसीत बोलते हैं Next question आपसे कह रहा है सत्रजवत्तम से परे सत्र रजवत्म से परे जो सब्द प्रियोग करेंगे वो प्रियोग करते हैं आपके गुड़ा तीत से ठीके गुड़ा तीत के लिए प्रियोग करते हैं अगला है हवन में जलाने वाली लकडी जो हवन में लकडी जलाते हैं तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं उसे बोलते हैं समिधा ठीके D नमबर हो जाएगा समिधा बोलते हैं अगला है जिसका जन्म कन्या के गर्ब से हुआ हो उसे क्या बोलते हैं भई 25 का जवाब दीजे यहाँ पर तो 25 का हो जागा option आपका B कानीन बोलते हैं उसे ठीके कानीन बोलते हैं जिसका जन्म उच्चकुल से हुआ हो उसे क्या बोलते हैं तो उच्चकुल में होता है उसे कुलीन बोलते हैं ठीक है कुलीन आपका D हो जाएगा अगला है कि जो वाड़ी द्वारा ब्यक्त ना किया जा सके उसे क्या कहेंगे 27 को अप्सन आपका हो जाएगा C उसे बोलते हैं यहाँ पर A निर्वाचनी ठीक है अप्सन आपका C हो जाएगा जो हर समय अपना मतलब साधता हो उसे क्या कहेंगे 28 का जबाब देना है तो 28 को अप्सन राइट आपका हो जाएगा यहाँ पर B नमबर उसे मतलबी बोलेंगे ठीक है नेस कुशन कर आपसे जो कम बोलता हो जो कम बोलता है उसे क्या बोलते हैं जो कम बोलता है उसे हम बोलते हैं अल्प भासी ठीक है ए नमबर अल्प भासी अगला है किसी के उपकार की उपेच्छा करने वाले को हम क्या बोलते हैं तो भाई किसी की उपकार की उपेच्छा करने वाले को हम लोग बोलते हैं कृता गुन ठीक है यह आपको हो जाएगा बी नमबर नेस कोशन दिया है कि प्रतेक वाग के लिए सब्दा आपका देना है यहां पर कि तेज चलने वाला भाई तेज चलने वाले को हम को को यह बोलत परवत की तलाहटी और परवत की जो तलाहटी होती है उसे हम लोग क्या बोलते हैं वेरी गोड उसे बोलते हैं हम लोग उपत्ते का बोलते हैं ठीक है सी नंबर उपत्ते का बोलते हैं बहुत सी भासाओं को जानने वाला, बहुत सी भासाओं को जानने वाले को क्या कहते हैं, इसे हम बोलते हैं, बहु भासी, बहु भासी, कौमसा ये वाला हो जाएगा, बहु भासा विद, ठीक है, ये आपको हो जाएगा, नेस कोशन का आप से कह रहा है, कि दिसाएं ही जिनके वस्त रहें उसे क्या कहते हैं तो दिसाएं ही जिनके वस्त हैं उन्हें हम लोग दिगंबर कहते हैं ठीके डी नमबर दिगंबर पेट की अगनी को क्या कहते हैं पेट की अगनी को क्या बोलते हैं तो भई पेट की अगनी को हम बोलते हैं जटरागनी ठीके जटरागनी और समुद्री की अगनी को बडवागनी और जंगल की अगनी को दावागनी नेश कराब से इस्वर में विश्वास करने वाला इस्वर में जो विश्वास करता है उसे हम लोग बोलते हैं आस्तिक क्या बोलते हैं आस्तिक ठीके और ना करने वाल और योध्धा नायक के लेक सब बताए सकतिसाली दयालू सांत धीर योध्धा का जो नायक है उसको हम बोलते हैं क्या उसे बोलते हैं धीरो दात्य क्या बोलते हैं धीरो दात्य ठीके अगला दिया है बीना प्रियास अर्थात परिश्रम के तो यहां पर आपका जो जवाब हो हो उसे क्या कहेंगे 43 को अप्स न रैट अप का B हो जएगा A प्रत्यासित ठीक है B नमबर A प्रत्यासित अगला है रंग मंच पर परदे के पीछे का इस्थान रंग मंच पर परदे के पीछे का इस्थान जो होता है उसे हम लोग क्या बोलते ठीके जो अपने प्रत किये गए उपकार को ना मानने वाला तो जो अपने प्रत किये गए उपकार को नहीं मानता उसे हम लोग बोलते हैं कृतगन ठीके बी नमबर कृतगन अगला है जो आगे जो सबसे आगे रहता हो उसकी उसकी कैसे क्या बोलेंगे तो यहां पर आपका हो तो अग्ये मतलब होता है जिसे जाना ना जा सके उसे हम लोग अग्ये बोलते हैं ठीक है C नमबर आपका हो जाएगा जिसे जाना ना जा सके अगला है वीर पुत्र को जन्म देने वाले हिस्तिरी के लिए सब्द बताना है वीर पुत्र को जर्म देने वाले इस्तरी तो भाई बीर पुत्र को जर्म देती है इस्तरी उसे हम लोग बोलते हैं क्या बोलते हैं भाई 48 का सही जवाब आपका D हो जएगा बीर प्रसु ठीके बीर प्रसु अपसन आपका D हो जएगा दूर की सोचने वाला के लिए सब्द बताना है तो भई जो दूर की सोचता है उसे हम लोग बोलते हैं दूर दर्सी ठीके दूर दर्सी बी नमबर जो गड़ना योगिना हो उसे क्या कहते हैं पचास का जवाब क्या हो जाएगा तो भई जो गड़ना योगिना हो उसे बोलते हैं असंख ठीके आपका हो जाएगा सी नमबर असंख है निर्गुड निर्गुड क्या बोलते हैं निर्गुड को तो भई निर्गुड बोलते हैं हम लोग जो सत्य रज वा तम तीनों गुडों से परे हो उसे निर्गुड बोलते हैं ठीक है ना सत्य और रज और तम तीनों से परे हो उसे हम लोग निर्गुड अभिग को क्या बोलते हैं वही अभिग तो अभिग किसे बोलते हैं जानने वाले को ठीक है जानने वाले को और ना जानने वाले कौन भी बोलते हैं निसकार आप से बचपन और जवानी के बीच की अवस्था बचपन और जवानी के बीच की अवस्था को जो बोलते हैं यह बोलते हैं यह बोलते हैं आपके वया संदी याद रखना कि बचपन और जवानी की बीच के वस्था को वया संदी बोलते हैं जिसे कठिनाई से जीता जा सके उसे क्या कहते हैं तो भैई जिसे कठिनाई से जीता जा सकता है उसे हम लोग बोलते हैं आपका option right हो जाएगा D, दुरजे बोलते हैं ठीके दुरजे अगला है एहसान ना मानने वाला एहसान ना मानने वाले को बोलते हैं कृतगन ठीके बी नमबर आपका हो जाएगा कृतगन जो देखने में प्रिय लगता हो उसे क्या कहेंगे जो देखने में प्रिय लगता है उसे क्या कहते हैं तो उसे हम बोलते हैं प्रिये दर्शी ठीके बी नंबर हो जाएगा प्रिये दर्शी जो ब्यर्तिकी बातें करता है उसे क्या कहते हैं तो भई जो ब्यर्तिकी बातें करता है अर्थात बहुत बातें करता है उसे हम लोग वाचाल बोलते हैं ठीके यहाँ पर सी हो जाएगा अ 58 का जवाब हो जाएगा C, उसे बोलते हैं, तनमन्यता, ठीक है, C नमबर, कम बोलती है, तो भई कम बोलने वाले क्या बोलते हैं, 59 का जवाब, तो उसे हम बोलते हैं, मित भासी, ठीक है, मित भासी, C नमबर आपका हो जाएगा, दो पाहर के समय को क्या कहते हैं, दो पाहर के स मैं बोलते हैं कि इतने में आपका अंडल लाइन उतने बोलंना ठीक है आँखों के सामने जो होता है उसे कि अम लोग कुलीन अगला है कि वैभाव को उस विद्याले में इम्तिहान देने वाला अर्थाज जो इम्तिहान देता है ठीके जो इम्तिहान देता है उसे हम लोग क्या बोलते हैं उसे बोलते हैं परिच्छक क्या बोलते हैं परिच्छक बोलते हैं बी नंबर यहां पर सुरी यहां पर दिया है इम्तिहां लेने वाला है ठीक है लेने वाला तो आपका परिच्छक हो जाएगा ठीक है चलिए ने इस कोईशन आपका दिया है कि बुरी दसा भाई बुरी दसा देखो पूरा पढ़ो चायना पढ़ो जिसमें अंडलाइन उतना पढ़ो बस उतना है ठीके तो बुरी दसा और अगर अर्थ जादा निकालना है तो आप पूरा पर सकते हैं कि भारतियों की बुरी दसा देखकर गांधी जी का मन द्रवित हो गया तो यहां पर बुरी दसा अथात के सकते है इसके लिए जो हो जाएगा वो आपका हो जाएगा दुर्दसा ठीके सी नंबर दुर्दसा अगला है कोई आकार नहीं होता भाई जिसका आकार नहीं होता यह कैसकती उसर कोई आकार नहीं होता तो इसके लिए जो सब्द बोलेंगे क्या बोलेंगे तो इसे बोलते निराका है रहा चलिए अगरा है किसी बात को करने का निश्चय ले लेते हैं तो इसे हम लोग बोलते हैं संकल्प है ठीक है क्या बोलते हैं संकल्प चलिए अगरा है कि वह हिस्त्री जिसका पती परदेश से आने वाला हूँ तो वह हिस्त्री जिसका पती परदेश से आने वाला हूँ उसे हम लोग बोलते हैं क्या बोलते हैं आग अग पर हंतरुप जिसका कोई षत्रु पैयदा नहीं हुआ हुआ उसे बोलते हैं अजासारु ठीक है बी नमबर अजास सत्रू बोलते हैं जूट से क्या तातपर है जूट से क्या तातपर है सत्तर का जवाब दीजे जूट से तातपर होता है जूट बोलो वाला ठीक है जूट बोलने वाला के सकते हैं यहां पर ठीक है तो यहां पर जूट से तातपर होता है जूट बोल बोलने वाला है ठीक है अगला एक खत्त नमर किसी साहितिक क्रती की समालोचना करने वाला किसी साहितिक की अगक्रती है उसकी समालोचना करता है तो उसे हम लोग क्या बोलते हैं उसे बोलते हैं समीच्छक बोलते हैं बी नमबर समीच्छक जिसका जन्म ना हो उसके लिए क्या बोलते हैं तो जिसके बराबर कोई ने होता उसे बोलते हैं अनुपम ठीके बी नमबर अनुपम बोलते हैं अगला है जो ईश्वर में विश्वास रखता हो उसे क्या बोलेंगे 74 का जबाब क्या हो जाएगा 74 तो आपसना राट आप करड़ी होजएगा आस्तिक होजएगा ठ सब्द बताना है तो पचीस वर्स के लिए जो हम बोलते हैं वो क्या बोलते हैं इसे हम लोग बोलते हैं आपका बी नमबर रजत जयनती क्या बोलते हैं रजत जयनती बी नमबर ऐसा रोग जिसका उपचार संभाव ना हो उसे क्या बोलेंगे तो इसे हम लोग बोलेंगे असा ठीक है डी नमबर असाध दी बोलेंगे जो कानून के अनकूल ना हो उसे कईए gyya timeframe जो पूजा के योग्ग हो उसे क्या बोलेंगे तो वहीं जो पूजा के योग्ग होता है उसे बोलते हैं फूज्य क्या बोलते हैंं přूजीерм asking rate आपक को होने हो जागा B हो जल ये समुद्र में लगने वाली आग अब ये मने बताया था जल ये समुद्र में लगने वाली जो आग होती है उसे हम लोग बोलते हैं बडवागनी, ठीके बडवागनी, D-number अगला है विशिष्ट औसर पर विशिष्ट लोगों के समझ दिया गया विद्यापूर्ण भासण तो विशिस्ट औसर पर विशिस्ट लोगों को दिया गया विशिस्ट कह सकते हैं विद्यापुर भासन जो होता है उसे हम बोलते हैं अभी भासन ठीके अभी भासन बी नमबर किसी के पास रखी दूसरे की वस्तु उसको क्या बोलते हैं तीसे बोलते हैं थाती याद रखे क्या बोलते हैं थाती ऑप्सन आपका सी हो जाएगा वह भाई जो अन्यमाता से उत्पन हो उसे क्या कहते हैं तो भाई उसे बोलते हैं अन्योदर ठीक है क्या बोलते हैं अन्योदर सी नंबर आपका हो जाएगा गोद में सोने वाले इस्तरी होती है उसे हम लोग बोलते हैं अंक साइनी ठीक है अंक साइनी ए नमबर हो जाएगा कस्ट से संपन होने वाला और कस्ट से संपन होने वाले को हम लोग क्या बोलते हैं उसे बोलते हैं कस्ट साध्ध ठीक है कस्ट साध्ध अगला है जिसका इंद्रियों से अनुमान ना हो सके जिसका इंद्रियों से अनुमान ना हो सके उसे क्या कहते हैं तो भई जिसका इंद्रियों से अनुमान नव होसे क्यों से बोलते हैं काल जई ठीक है पचासी कोशन आपके लिए थे और इसकी अंसर की आपकी यह है ठीक है तो दोनों की अंसर की आपने साथ में दे दिया है पीडियाप डाउनलोड कर सकते हैं और जो बच्चे कहा करते हैं कि सर पीडियाप डाउनलोड नहीं कर पा रहे हैं ठीक है तो उनको बता दें कि हमारा टेलिग्राम नंबर है 74-94-2012 ठीक है यह हमारा टेली ग्राम नंबर है तो आप टेली ग्राम पे लिखेंगे क्या कि सर हमें PDF चाहिए यह टेली ग्राम पे मैसेज करना है अधर किसी में मैसेज मत करिएगा कोई आपकी जानकारी यह कह सकते हैं कोई देखेगा नहीं ठीक है सिर्फ टेली ग्राम डाउनलोड करिए ठीक है टेली ग्राम पे आप मैसेज करिए कि सर पीडियाप चाहिए बस आपको वाल लिंक दे दी जाएगी तो उसके माध्यम से आप पीडियाप पा सकते हैं बस यही एक चारा है अगर आपको लिंक किलिक करने में आपका अस्वल हो रहा है तो समझ गए ना तो हम लोग मिलते हैं एक नए वीडियो में तब तक के लिए धनवाद जैहिन जै भारत